नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। Supreme Court में भ्रष्टाचार के ऊपर लगाम लगाने वाली कार्रवाइयों को लेकर ऐसी बहस चली है जिसके बाद Supreme Court के जज भी हैरान हो गए कि सरकार के तरफ से और ईडी के तरफ से जो मुकदमे की पैरवी कर रहे थे SG Tushar Mehta, उन्होंने कैसी कैसी बातें कर दी। पहली बार ऐसा Supreme Court में हुआ होगा जिसमें एसजी मेहता ने इतना कड़ा रुख अपनाया और उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि इस तरह की याचिकाएं प्राइमा फेसी आप ये जानकर सुनकर मानकर तय नहीं कर सकते कि एक ही मामले की बार-बार सुनवाई हो और वो भी ईडी के अधिकारों को लेकर। ये गर्मा-गर्म बहस चली और इसमें कपिल सिब्बल जो कि उन पिटिशनर के तरफ से थे जिन्होंने बार-बार पुनर्विचार की मांग की थी, उनकी भी जमकर धुलाई हुई कि ये भ्रष्टाचारियों के साथ खड़े लोगों को समझ नहीं आता कि अगर ये Pmla चला है, बना है, संसद ने ये कानून बनाया है तो इसके पीछे केवल राष्ट्रीय स्तर का महत्व नहीं है बल्कि ये ग्लोबल सिग्निफिकेंस का मामला है, यानी कि वैश्विक महत्ता इसकी है। और ये सारी बातें Supreme Court के अंदर हुई एक पुनर्विचार याचिका के लिए, जिसमें Supreme Court के जज इस बात के लिए बिल्कुल अड़े हुए हैं कि नहीं, इसके मुद्दे पर फिर से सुनवाई होगी। हालांकि 22 नवंबर को इस पर फिर से सुनवाई होगी, लेकिन इस दौरान जो बहस हुई है वो बहस कोई सामान्य नहीं रही। एसजी मेहता ने सीधे आईना दिखाया Supreme Court के जज को कि आप अपने ही फैसलों से क्यों संतुष्ट नहीं होते हैं। मामला Pmla 2002 का है, यानी कि Prevention of Money Laundering Act 2002 में जो ईडी को ताकतें दी गई है और उन ताकतों में चार ऐसे पावर हैं जिसके ऊपर जज साहब को लग रहा था कि फिर से विचार किया जाना चाहिए। और उसमें पहली ताकत तो यही है कि क्या मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी गिरफ्तार कर सकता है। दूसरी ताकत यह है कि क्या मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में किसी भी आरोपी की संपत्ति को अटैच किया जा सकता है या फिर कुर्क किया जा सकता है। या फिर तीसरी बात यही थी कि क्या मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी किसी भी आरोपी की संपत्ति को जब्त कर सकता है। या फिर चौथा, ये जो ईडी के पावर को लेकर सवाल उठ रहे थे कि क्या Pmla के तहत यानी कि Prevention of Money Laundering Act के तहत ईडी को यह अधिकार होना चाहिए कि किसी की भी तलाशी ले सकता है अगर वो आरोपित बन गया है तो। और इस मामले की सुनवाई पिछले अगस्त 2022 में चली थी। उसमें भी तीन जजों की बेंच ने फैसला दिया था। उसमें जस्टिस खानविलकर थे, जस्टिस माहेश्वरी थे और तीसरे जस्टिस सीटी रवि कुमार थे। इन तीनों के बेंच में सुनवाई चली थी और फैसला ईडी के पक्ष में आया था, क्योंकि उस समय भी लंबी दलीलें हुई और उस दलील के बाद इन तीनों जजों ने कहा ईडी को जो ताकत मिली हुई है गिरफ्तारी की, तलाशी की, संपत्ति की जब्ती की, संपत्ति अटैच करने की, ये सही है, क्योंकि ये मनी लॉन्ड्रिंग ऐसा मामला है भ्रष्टाचार का जिसका संबंध टेरर फंडिंग से भी होता है और ये सारे एक दूसरे से घुले मिले हैं। ईडी को हम सामान्य तरीके से नहीं छोड़ सकते कि आप एक इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी बन के रहो, आपके पास कर्तव्य होंगे, काम करने के लिए तरीके होंगे, व्यवस्था होगी, लेकिन आपके पास अधिकार कुछ नहीं होंगे, ऐसा हम नहीं कर सकते। और इसी में यह भी कहा गया था कि ईसीआईआर जो एफआईआर की तरह होता है, ईडी जो दायर करती है उसको प्राथमिकी तौर पर मत लो। ये मत समझो जो बार-बार ये लोग उठा रहे हैं सवाल कि ईडी हमें उसकी कॉपी क्यों नहीं देती है। ये पिछले फैसले में तीन जज के बेंच ने कहा था कि ईसीआईआर जो है वो उनका पर्सनल डॉक्यूमेंट है ईडी का, और इसलिए इसे सार्वजनिक तौर पर उस आरोपी को नहीं दिया जा सकता। और ये मामला चला कि ईडी की शक्तियां, ताकतें बरकरार रहेगी, लेकिन चैन कहां है भ्रष्टाचार में घिरे लोगों को, जो लगभग पंचानवे विपक्ष के नेता जो हैं वो भ्रष्टाचार के आरोप में ईडी के चंगुल में हैं, उसमें कांग्रेस के सबसे ज्यादा 24 नेता शामिल हैं। तो कांग्रेस को यह जरूर लगेगा कि इस मामले में Supreme Court का दरवाजा बार-बार खटखटाया जाए, और इसलिए फिर से जो पिटीशन दायर की गई थी वो पिछली बार तो 241 पिटीशन पर एक बार सुनवाई हुई, इस बार कुछ लोगों ने फिर से पिटीशन दायर किया और उसमें जो लीड पिटिशनर हैं वो कांग्रेस के नेता ही हैं, गोविंद सिंह। मध्य प्रदेश में लीडर ऑफ अपोजिशन ये गोविंद सिंह ने नेतृत्व किया और कुछ और लोगों को, नेताओं को और कुछ बिजनेसमैन को जिनको डर लगता है ईडी की कार्रवाई से, जो भ्रष्ट हैं, जो काला धन रखते हैं, जो कि इनकम टैक्स छुपाते हैं और ईडी के रडार पर हैं, इसलिए इन लोगों ने फिर से पिटीशन दिया। और इसमें जो जज हैं वो संजय किशन कौल हैं जो कि लीड कर रहे हैं। तीन जज की बेंच यहां भी है और उसमें दूसरे जज जो हैं वो बेला एम त्रिवेदी हैं और एक और जज इसमें हैं, उनका नाम है संजीव खन्ना। तो इन तीन जजों की बेंच ने इस पे सुनवाई की बात कही और SG Tushar Mehta और एएसजी एसबी राजू राजू तीन दोनों ये ईडी के तरफ से और केंद्र सरकार के तरफ से प्रतिनिधित्व कर रहे थे। उसमें तुषार मेहता ने एक एक करके चार पांच ऐसे सवाल उठाए जिसका जवाब संजय किशन कौल के पास नहीं था। जस्टिस संजय किशन कौल सिर्फ एक ही बात करते रहे कि हम सेलेक्टिव तरीके से पुनर्विचार करेंगे। हमारा पुनर्विचार का मतलब पिछले फैसले का जो है उसमें कहीं यह शामिल नहीं है कि PMLA के तहत किसी को गिरफ्तार किया जाता है तो बेल दिया जाना चाहिए या नहीं। हमारा तो सिर्फ और सिर्फ पुनर्विचार करने का मतलब यही है कि गिरफ्तारी, जब्ती यानी संपत्ति की जब्ती, कुर्की और फिर तलाशी का अधिकार ईडी के पास होना चाहिए कि नहीं। लेकिन तुषार मेहता ने कहा कि आप अपने कोर्ट के फैसलों पर सवाल उठा रहे हैं। पिछली बार भी तीन जजों के बेंच ने यह फैसला दिया और उसके बाद आप प्राइमा फेसी आपको सिर्फ यह लगता है कि पुनर्विचार करने की जरूरत है, इसके लिए कानून का दुरुपयोग नहीं किया जाना चाहिए। अगर किसी को यह लगे और वो पिटीशन दायर करे कि पांच जजों की बेंच ने जो समलैंगिक विवाह के ऊपर फैसला दिया है, ये सेम सेक्स मैरिज पर, वो फैसला सही नहीं है, तो क्या जज साहब फिर से ये तुरंत मान लेंगे कि ये पांच जजों की बेंच ने सही फैसला नहीं दिया, इसको फिर से पुनर्विचार करने के लिए डाल दीजिए और फिर उसी मुद्दे पर सुनवाई कीजिए, क्योंकि ये ज्यादा समय नहीं हुआ। July 2022 में इसकी सुनवाई हुई थी और लगभग एक साल पहले जब supreme court ने यह फैसला दिया था तो उसके बाद एक साल के अंदर ही आपको क्यों ऐसा लगता है इस पर पुनर्विचार की जरूरत है? जज साहब कुछ नहीं बोल पाए, सीधे सिर्फ यही बोले कि जज हमें यह लगता है कि इसमें कुछ लैकुना है, कुछ गड़बड़ियां हैं और उस पर यह कानून जो बना है उसमें से दो तीन मुद्दे हैं, हम सिर्फ उसके ऊपर पुनर्विचार करेंगे। अगर किसी को लगता है जज को तो ये आगे के बेंच के लिए ट्रांसफर कर सकता है। तुषार मेहता ने यह भी कहा कि तीन जज की बेंच वो और फिर आपके तीन जज की बेंच, ये कैसे संभव है? अगर पांच जजों की बेंच बनानी हो तो एक अलग मसला उठता है, लेकिन आप तीन जज मिलकर क्या पिछले तीन जजों के फैसले को नकार देंगे? इस पर भी संजय किशन कौल को कुछ बोलते नहीं बना, सिर्फ यही बोले कि हम तो अभी पुनर्विचार कर रहे हैं, उसके बाद अगर जरूरत पड़ेगी तो इसको पांच जज की बेंच में भेज देंगे। और इसी बात पे जब चर्चा चली गिरफ्तारी भ्रष्टाचार के मुद्दे पर, तो सीधे तौर पर SG Tushar Mehta ने कहा कि आप PMLA को देखिए, ये एक संसद के बनाया हुआ कानून है और 2002 में ये बनाया गया है। उस समय सरकार वर्तमान वाली नहीं थी, पिछली सरकार थी, उसी में ये सब प्रावधान दिया गया और उसके बाद से सिर्फ इसका राष्ट्रीय स्तर पर प्रभाव नहीं है, क्योंकि हम जो Prevention of Money Laundering Act बनाते हैं, जो कानून बनाया है, वो एफएटीएफ के आधार पर है, उसके अनुरूप होना चाहिए। ये अंतरराष्ट्रीय एजेंसी है, यानी फिनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जो पूरे दुनिया में कहां-कहां धन शोधन अधिनियम बने हैं, किन देशों में मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर क्या कानून है, उसका टेरर फंडिंग से क्या रिश्ता है, इसके ऊपर जांच करती है। और हर साल सात सदस्यीय टीम देश में दौरा करती है और वो जांच करती है कि जो Prevention of Money Laundering Act है वो अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों के अनुरूप है कि नहीं, और उसी के आधार पर एफएटीएफ की तरफ से हमें ग्रेड मिलता है, किसी भी देश को ग्रेड मिलता है। एफएटीएफ के जो ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान किस तरह छटपटा रहा है और उसको आगे उसके खिलाफ कार्रवाई ना हो, इसके लिए जी जान से मेहनत कर रहा है। हमने वो आधार बनाए हैं Pmla के तहत और हम कार्रवाई करते हैं। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब ये टीम आती है, जांच करती है, तो लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय जो मानदंड है उसके आधार पर भारत में जो धन शोधन के खिलाफ कानून है वो बेहतर है, और इसलिए आज तक हम एफएटीएफ के अच्छे रिश्ते और अच्छे ग्रेड में रहे हैं। इसीलिए इसका कारण यह है कि हमने कार्रवाई की, और अगर इसको कमजोर कर देंगे, अगर हम किसी Pmla के तहत मामले में ईडी को अधिकार ही न दे गिरफ्तार करने का, बेल पे भ्रष्टाचारी बाहर रहें, संपत्ति जब्त न हो, उसके खिलाफ कार्रवाई न हो, अगली बार जब ये एफएटीएफ की टीम आएगी तो उसके सामने रिकॉर्ड में क्या होगा, यही कि इतने लोगों के खिलाफ कार्रवाई तो हुई, सजा किसी को नहीं हुई, गिरफ्तार कोई नहीं हुआ, संपत्ति जब्त नहीं हुई। जबकि हम अभी दिखाते हैं कि एक लाख सात हजार करोड़ की संपत्ति हमने जब्त की है और नौ हजार करोड़ से ज्यादा की संपत्ति कहीं-कहीं अटैच भी की है। इसलिए इस मामले में दखलंदाजी मत कीजिए, फिर से पुनर्विचार की जरूरत नहीं है। और ये चूंकि ये ग्लोबल सिग्निफिकेंस का मामला है, इसलिए इसमें Supreme Court के फिर से विचार करने की जरूरत नहीं है। हालांकि S K Kaul, justice S K Kaul हैं जो अड़े रहे इस बात को लेकर, क्योंकि उनको लग रहा था Supreme Court कुछ भी कर सकता है, और इसलिए उन्होंने कहा भी कि हम कुछ भी कर सकते हैं, इस मामले में पुनर्विचार कर सकते हैं। और अगली सुनवाई बाईस नवंबर को होगी। बाईस नवंबर को सुनवाई तो होगी, लेकिन फिर से उसी तरीके के सुनवाई होगी, क्योंकि संजय किशन कौल जो Supreme Court में अभी जज हैं वो पच्चीस दिसंबर को रिटायर हो रहे हैं। अब अगर एक दो सुनवाई करने के बाद वो रिटायर हो गए, उनसे जो बातचीत हुई, उनसे जो दलीलें दी गई उनके सामने, वो सब बेकार हो जाएगा, क्योंकि एक नए न्यायाधीश की एंट्री होगी इस बेंच में और फिर ये मामला चलेगा, हर दिन टिप्पणी होगा। जैसे कुछ समय पहले supreme court ने टिप्पणी कर दी कि ईडी को किसी भी बदले की भावना से कार्रवाई नहीं करनी चाहिए। आखिरकार supreme court के जजों को क्यों लगा कि ईडी बदले की भावना से कार्रवाई कर रही है? यह आरोप तो विपक्ष का है, क्योंकि विपक्ष के नेता इसमें फंसे हैं। लेकिन supreme court को कैसे लगने लगा? क्या मनीष सिसोदिया निर्दोष है, बदले की भावना से कार्रवाई हो रही है? संजय सिंह के खिलाफ बदले की भावना है, संजय राउत के खिलाफ बदले की भावना है, या फिर राहुल गांधी और सोनिया गांधी जो फंसे हुए हैं नेशनल हेराल्ड में, वो बदले की भावना है जो गिरफ्तार कर लिया गया उनको? अगर पूछताछ हो रही है तो बदले की भावना से हो रही है। ये जज साहब की टिप्पणियां महत्वपूर्ण होती है सरकार को बदनाम करने के लिए। इसलिए जो SG Mehta का गुस्सा देखा गया उस समय कोर्ट के अंदर, वो अलग तरीके के रूप में थे। वो पूरी तरीके से जज साहब के सामने खड़े होकर ये बता रहे थे कि मिलॉर्ड देखिए, ये संसद का कानून है और इसमें छेड़छाड़ करने का मतलब है कि supreme court की विश्वसनीयता खतरे में आ जाएगी। कहने का मतलब उनका यही था। और इस बीच जब जब कपिल सिब्बल बोलने के लिए खड़े हुए, कपिल सिब्बल की धुलाई कर दी गई, क्योंकि वो जो गोविंद सिंह के तरफ से वकील बन के आए थे, कांग्रेस के नेता हैं, और इसलिए उन्होंने यही सारे तर्क दिए। कर्नाटक में अगर किसी पर कार्रवाई होती है, दिल्ली में उसका अकाउंट है, मामला दिल्ली में ट्रांसफर हो जाता है। पूरे देश में अलग-अलग हिस्सों में ईडी के पास असीमित अधिकार है, इसलिए इस पर सुनवाई होनी चाहिए। लेकिन बार-बार तुषार मेहता ने यही कहा, भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए इस तरह का छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता। इसलिए supreme court में ऐसे हंगामेदार बहस दलीलें अब तक तो नहीं हुई थी, क्योंकि यह मामला भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने का था और इस मामले में मोदी सरकार भी कोई कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। SG Mehta को बार-बार कहा गया था कि आप जाइए और supreme court में ऐसे माहौल तैयार कीजिए, दलील दीजिए, जिससे कि भ्रष्टाचार के खिलाफ मुहिम कमजोर ना हो, रुके नहीं। और इसलिए supreme court में यह सुनवाई हुई और सुनवाई बड़ा हंगामेदार हुई, जिसमें जज साहब भी हैरान रहे, परेशान रहे, लेकिन अपने रुख पर कायम रहे, क्योंकि ये रुख अड़ियल है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।